भारत को आजादी तो मिली लेकिन 200 सालों की गुलामी के बाद बृतन ने इन 200 सालों में भारत को बहुत बहुत लूटा और भारत की अर्वों की संपत्ती लेकर चले गए लेकिन कभी आपने अंदाजा लगाया कि इन 200 सालों में भारत की कित्ती संपत्ती को लूट लिया गया आज आपको इन सवालों के जवाब मिल जाएगे नमस्कार जहिंद भारत तक देख रहे हैं आप और आपने दब्रिटेन फाइल्स देखना शुरू कर दिया है आपने सुना होगा कि भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था लेकिन ब्रिटिश साशन में बाद भारत का काफी धन लूटा गया वैसे तो इसका अंदाजा लगाना ही काफी मुश्किल है लेकिन प्रत्षिद अर्थ शास्त्री उत्सा पटनायक को ने जो है वो संभावित रकम बताई जितनी भारत से लूटी गई है आप निवेशिक भारत और ब्रिटेन के बीच राज कोशिये संबंधों पर शोध करने वाली पटनायक ने निबंद लिखा था जिसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया किया किर ब्रिटिश शास्कों ने भारत से कितना धन लूटी ब्रिटिश शास्कों की ओर से लूटे गए खाजाने की वज़ा से अर्थ्ववस्था पर काफी असर था दो सो साल तक देश में अत्या चार करने वाले अंग्रेज वापस तो लूट गए लेकिन इतने समय में उन्होंने हमारा काफी बहुत जादा यानि की धन लूट लिया जानी मानी अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक ने अपने निबंद में लेखा कि अंग्रेजों ने भारत का करेब 45 ट्रिलियन डॉलर लूट लिया उत्सा पटनायक के इस निबंद को कॉलंबिया यूनिवर्सिटी प्रेश ने प्रकाशित किया उत्सा ने बताया कि साल 1902 तक के भी भारत की प्रती व्यक्ति आए 196.1 रुपे थी जबकि साल 1945 से 46 में ये 201 रुपे पर पहुँच गई थी उन्होंने बताया कि अंग्रेजों ने जो है उस साल 1765 से 1938 तक कुल 9.2 ट्रिलियन पाउंड का खजाना भारत से लूटा था जो की 45 ट्रिलियन डॉलर के पराबर है इस निबंद में ही उन्होंने बताया कि अंग्रेजों ने भारत को लूट कर परबार कर दिया और अपनी शानों शौकत के लिए वो कभी भी भारत का उन्होंने नाम तक नहीं लिया यानि कि भारत का खजाना लूटा भारत का खजाना लूट कर अपने देश वापस ब्रिटन चले गए और भारत से कभी इस बात की माफी तक नहीं मांगी भारत के साथ की अत्याचारों पर कभी बाफी नहीं मांगी हर किसी को मालूम है जल्यावाला बाग में क्या हुआ था और कैसे अंग्रेजों के द्वारा जो शासन करने के लिए वोईस राय या तमाम जो अंग्रेज पुलिस अधिकारी न्यूक्त किये जाते थे वो किस तरह से भारतीयों पर जुल्म करते थे औरतों पर अत्याचार करते थे उनके साथ दुराचार करते थे ये सब कुछ किया उनोंने हमारे क्रामतिकारियों की जान तक ले ली और बदले में माफी मांगने के वो लूट के लेकर चले गए भारत का 45 ट्रिलियन थन इसके दुराचारों की कहानी आपको लगाता है, 15 गस्तर बताते रहेंगे, देखते रहेंगे, भारत तक, नमस्कार, जैहिन